नमस्कार दोस्तों। दोस्तों आप लोग का एक बार फिर से स्वागत है हमारे YouTube channel invest world में। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे एक ऐसे mutual fund के बारे में। देखिए आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे एक लार्ज कैप कैटेगरी फंड के बारे में। जी हाँ दोस्तों, जानेंगे उसकी पास्ट की परफॉर्मेंस, कितना बेहतर वो पास्ट में परफॉर्म करता हुआ आ रहा है, किस तरह के उसके पास्ट के रिटर्न्स है और कितना बढ़िया वो आपके लिए फ्यूचर में परफॉर्म कर सकता है। देखिए दोस्तों आज की इस वीडियो में हम लार्ज कैप कैटेगरी फंड के बारे में बात करेंगे। अगर हम इसका कंपैरिजन करें स्मॉल कैप कैटेगरी या मिड कैप कैटेगरी से, तो यहाँ पर जो आपको रिस्क है वो थोड़ा कम देखने को मिलेगा। देखिए दोस्तों आज की इस वीडियो में हम जानेंगे कि अगर आप इन इस mutual fund में अपने इन्वेस्टमेंट को प्लान करते हैं तो फ्यूचर में आपके फाइनेंशियल गोल्स को अचीव करने में ये फंड आपकी कितनी मदद कर सकता है। तो दोस्तों वीडियो को आप बहुत ही ध्यान से देखिएगा और अंत तक हमारे साथ बने रहिएगा। इस वीडियो का पर्पस बनाने का यही है कि आपको इस इन्वेस्टमेंट प्लान को काफ़ी आसान और सरल भाषा में समझाया जा सके। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं अपनी इस वीडियो को। देखिए आज की इस वीडियो में हम जिस mutual fund की बात करेंगे वो हमारा रहेगा SBI blue chip fund. देखिए दोस्तों अगर मैं यहाँ पर बात करूँ ब्लू चिप कैटेगरी की, तो देखिए ये ब्लू चिप में ऐसी कंपनीज आती है जो मार्केट कैपिटलाइजेशन के हिसाब से काफ़ी बड़ी होती हैं और जो इनके स्टॉक्स हैं इनमें आपको उठा पटक या फ्लक्चुएशन काफ़ी कम देखने को मिलता है। तो यहाँ पर आपको एक बैलेंस वे में रिटर्न्स यहाँ पर इस mutual fund में आपको देखने को मिलेंगे। देखिए दोस्तों अगर बात करें इस mutual fund के थोड़े एनालिसिस की, सबसे पहले अगर हम बात करें इसके फंड साइज़ की, तो वो हमें यहाँ पर देखने को मिलता है तिरालीस हज़ार तीन सौ पचपन करोड़ रुपए का। काफ़ी बड़ा हमें यहाँ पर इसका फंड साइज देखने को मिलता है। वहीं अगर हम बात करें एक्सपेंस रेशो की, तो वो हमें यहाँ पर देखने को मिलता है 0.86%। देखिए अगर हम बात करें एक्सपेंस रेशो की, तो ये एक एनुअली मेंटेनेंस चार्ज होता है जो किसी भी फंड मैनेजर द्वारा उस फंड को मैनेज करने के लिए लिया जाता है। वहीं अगर हम बात करें इसके एग्जिट लोड की, तो वो हमें यहाँ पर देखने को मिलता है 1% का। वहीं दोस्तों अगर हम बात करें इस फंड में मिनिमम इन्वेस्टमेंट की, अगर हम सबसे पहले यहाँ पर बात करें SIP की, तो आप मात्र पाँच सौ रुपये से इस फंड में अपनी SIP को शुरू कर सकते हैं। वहीं अगर हम बात करें लमसम अमाउंट की, तो लमसम अमाउंट आप पाँच हज़ार रुपये से इस फंड में शुरू कर सकते हैं। देखिए दोस्तों अगर हम बात करें वैल्यू रिसर्च रेटिंग के हिसाब से, तो ये फंड हमें 4 स्टार रेटिंग वाला यहाँ पर देखने को मिलता है। देखिए दोस्तों अगर मैं यहाँ पर बात करूँ इस mutual fund के मार्केट कैप के बारे में, तो मैक्सिमम इन्वेस्टमेंट हमें लार्ज कैप में देखने को मिलता है, जो कि रहेगा 80.89% का। वहीं अगर हम बात करें मिड कैप की, तो यहाँ पर हमें इन्वेस्टमेंट देखने को मिलता है 14.7 फाइव परसेंट का। वहीं अगर हम बात करें स्मॉल कैप की तो यहाँ पर हमें कोई भी इन्वेस्टमेंट देखने को नहीं मिलता है। देखिए दोस्तों, अगर बात करें इन कैटेगरीज की तो देखिए सेबी द्वारा निर्धारित नियमों के अनुसार मार्केट कैपिटलाइजेशन के हिसाब से जिन कंपनीज़ की रैंकिंग वन से लेकर हंड्रेड तक होती हैं वो सभी जो है लार्ज कैप कैटेगरी में आती हैं, और जिन कंपनीज़ की रैंकिंग वन ज़ीरो वन से लेकर टू फिफ्टी तक होती हैं वो सभी जो है मिड कैप कैटेगरी में आती हैं, और जिन कंपनीज़ की रैंकिंग टू फाइव वन से लेकर फाइव हंड्रेड तक होती हैं वो सभी जो है स्मॉल कैप कैटेगरी में आती हैं। दोस्तों ये था इस फंड का थोड़ा एक ओवरव्यू। अब बात करते हैं इस फंड के पास्ट के रिटर्न्स के बारे में। देखिए अगर हम यहाँ पर सबसे पहले बात करें पास्ट के थ्री ईयर रिटर्न्स के बारे में तो वो हमें यहाँ पर देखने को मिलते हैं 14.50% के। बात करें अगर फाइव ईयर रिटर्न्स की तो वो हमें यहाँ पर देखने को मिलते हैं 15.87% के। वहीं अगर हम बात करें इस फंड के एक ऑल ओवर रिटर्न्स के बारे में तो वो हमें यहाँ पर देखने को मिलते हैं 15.56% के। काफ़ी बढ़िया हमें यहाँ पर इस फंड के एक ऑल ओवर रिटर्न्स भी देखने को मिलते हैं। देखिए दोस्तों, अगर यहाँ पर बात करें इस फंड के टॉप सेक्टर्स के बारे में तो financial, automobile, consumer, construction, health care काफ़ी बढ़िया हमें यहाँ पर इस फंड के टॉप सेक्टर्स देखने को मिलते हैं और पास्ट में एक अच्छी कंसिस्टेंसी के साथ परफॉर्म करते हुए आ रहे हैं। अगर दोस्तों बात करें टॉप होल्डिंग्स की तो H D F C, I C I C I bank, Infosys, Reliance Industries, Bajaj Finance, Britannia और आइसर, भारती एयरटेल, महिंद्रा एंड महिंद्रा, काफ़ी बढ़िया हमें यहाँ पर कंपनीज में ये फंड अपने पै-, अपने पैसे को इन्वेस्ट करता है। दोस्तों अब यहाँ पर बात करते हैं, अगर आप एक सर्टेन अमाउंट SIP या लमसम इस mutual fund में इन्वेस्ट करते हैं तो फ्यूचर में आपके फाइनेंशियल गोल्स को अचीव करने में ये फंड कितना बेहतर आपके लिए परफॉर्म कर सकता है। ठीक है, सबसे पहले यहाँ पर बात करते हैं SIP की। हम यहाँ पर एक सर्टेन अमाउंट SIP का लेकर चलेंगे जो कि हमारा रहेगा चार हज़ार रुपये प्रति महीना का। बात करें अगर रिटर्न्स की तो देखिए रिटर्न्स मैं यहाँ पर तेरह परसेंट के लेकर चलूँगा। हो सकता है कि फ्यूचर में आपको तेरह परसेंट से भी ज़्यादा के रिटर्न्स देखने को मिले, लेकिन मैं अपनी वीडियोस में रिटर्न्स थोड़े कम ही लेकर चलता हूँ क्योंकि mutual funds में रिटर्न्स की कोई गारंटी नहीं होती। पास्ट के रिटर्न्स हमें कभी भी फ्यूचर के रिटर्न्स की कोई गारंटी नहीं देते, इसलिए मैं अपने वीडियोज़ में रिटर्न्स थोड़े कम ही लेकर चलता हूँ। अगर बात करें ड्यूरेशन की तो देखिए पहली ड्यूरेशन हम यहाँ पर लेकर चलेंगे फिफ्टीन ईयर्स की। तो इन पंद्रह सालों में जो यहाँ पर आपका अमाउंट इन्वेस्ट होगा वो इन्वेस्ट होगा सेवन पॉइंट टू लाख का, और जो फाइनल अमाउंट आपका यहाँ से बनेगा वो यहाँ से बनेगा twenty two point two three lakh का। अगर बात करें ड्यूरेशन को थोड़ा बढ़ा दें, मान लीजिए ड्यूरेशन आप यहाँ पर ट्वेंटी ईयर्स की कर लें, तो जो यहाँ पर आपका अमाउंट इन्वेस्ट होगा वो इन्वेस्ट होगा नाइन पॉइंट सिक्स लाख का, और जो फाइनल अमाउंट आपका यहाँ पर बनेगा वो यहाँ पर बनेगा forty five point eight two lakh का। वहीं दोस्तों अगर यहाँ पर बात करें लमसम अमाउंट की, मान लेते हैं एक लाख रुपए का लमसम हम यहाँ पर लेकर चलते हैं, तो देखिए अगर हम यहाँ पर ड्यूरेशन रखें ट्वेंटी ईयर्स की, तो जो यहाँ पर आपका अमाउंट बनेगा वो यहाँ पर बनेगा eleven point five टू लाख का। वहीं अगर ड्यूरेशन को आप बढ़ा दें, ड्यूरेशन आप 25 इयर्स की कर लें, तो जो यहाँ पर आपका अमाउंट बनेगा वो यहाँ पर बनेगा 21.23 लाख का। देखिए दोस्तों, यही खासियत होती है लॉन्ग टाइम इन्वेस्टमेंट की। अगर आप अब अगर आप एक लॉन्ग टाइम के लिए अपने पैसे को इन्वेस्ट करते हैं तो आपको फ्यूचर में एक बैलेंस वे में रिटर्न्स भी नज़र आते हैं और एक अच्छी खासी अमाउंट आप अपने भविष्य के लिए वहाँ से बना सकते हैं। तो दोस्तों ये थी आज की वीडियो। उम्मीद करता हूँ वीडियो से आपको काफ़ी हेल्प हुई होगी, वीडियो आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट रही होगी। देखिए दोस्तों, अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगे, हमारा काम अच्छा लगे, तो हमारी वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। अगर आप लोगों का भी कोई क्वेश्चन है, कोई डाउट है, किसी तरह का कोई पोर्टफोलियो एनालिसिस है जो कि आप हमारे चैनल पर चाहते हैं, तो आप हमें कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। बाकी दोस्तों, ये कोई रिकमेंडेशन वीडियो नहीं है, एजुकेशनल पर्पस वीडियो आपके लिए बनाई गई है। किसी भी तरह की इन्वेस्टमेंट से जुड़ी हुई एडवाइस ये वीडियो नहीं देता है। बाकी दोस्तों, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। धन्यवाद।